कौन नहीं चाहता कि हमारे होंठ खूबसूरत हो। होठों का खूबसूरत होना, होठों का गुलाबी होना हमारी खूबसूरती को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। लेकिन किसी कारणवश हमारे होंठ काले हो जाते हैं, जिससे हमारे चेहरे का जो सौंदर्य है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। गर्ल्स हो या फिर बॉयज़ हो, दोनों के होंठ काले हो जाते हैं, होठों पे पपड़ी पड़ने लगती है, ब्लड तक निकलने लगता है। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ घरेलू नुस्खा। इसके इस्तेमाल से आपके होंठ बहुत ही खूबसूरत हो जाएंगे, पिंक हो जाएंगे। तो हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी, मेरे चैनल Laxmi's kitchen magic में आप सबका स्वागत है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आपको लेना है लेमन। लेमन में ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है और यहाँ पर आधा लेमन ही आपको लेना है, इतना ही काफ़ी है। इसके बाद आपको लेना है यहाँ पर चीनी। चीनी बेस्ट स्क्रबर का काम करता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको स्क्रब और होठों के लिए पैक बताऊंगी। इसका इस्तेमाल करने से आपके होठों का कालापन बिल्कुल ही दूर हो जाएगा और आपके होंठ बिल्कुल पिंक हो जाएंगे, गुलाबी हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए आपको एक बॉल ले लेना है और इसमें हम डाल देंगे आधी चम्मच चीनी। चीनी का दाना देख सकते हैं बहुत ही मोटा है, तो इस तरह से आपको यूज नहीं करना है, आपको इसको थोड़ा सा दरदरा पाउडर बना लेना है। तो यहाँ पर आधी छोटी चम्मच देखिए आपको लेना है चीनी का पाउडर। तो बहुत ज़्यादा इसको बारीक नहीं करेंगे, हल्का मोटा ही रखेंगे। अगर आप चीनी से अपने चेहरे पर स्क्रब करते हैं तो इससे आपके स्किन में जो डेड स्किन होते हैं वो बहुत ही अच्छे से रिमूव होते हैं। अब आपको यहाँ पर लेना है हल्दी पाउडर। हल्दी में एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। बहुत लोगों को आप देखते होंगे कि दांतों से होंठों को चबाते रहते हैं, इससे होंठों पे जख्म बन जाता है, घाव बन जाता है। अगर आप हल्दी का लेप अपने होंठों पे लगाते हैं तो इससे घाव बहुत ही जल्दी भरता है और होंठों का कालापन भी दूर होता है। अब हम यहाँ पर बनाएंगे स्क्रब। तो इसके लिए आपको लेना है लेमन। तो आधा लेमन ले लेना है और इसके ऊपर में ही डाल देंगे हम चुटकी भर हल्दी का पाउडर। आप चाहे तो यहाँ पर इस प्रक्रिया को बॉल में भी कर सकते हैं। तो देखिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और इसके ऊपर हम डालेंगे चीनी। अगर आपकी चीनी बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है, बारीक चीनी है, तो आप डायरेक्ट चीनी इसके ऊपर डाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं चीनी बहुत ही मोटी है, तो मैंने यहाँ पर जो दरदरा पाउडर बना करके रखा है वो हम इसमें डाल देंगे और इससे आपको स्क्रब करना है। तो देखिए लेमन को इस तरह से आपको दबाना है ताकि इसका जो जूस है वो अच्छे से निकल जाए और अपने होंठों पर स्क्रब करना है। तो दबाते जाएंगे लेमन को और स्क्रब करते जाएंगे, जो जूस निकलते जाएगा इससे बहुत ही अच्छे से स्क्रब होगा। हमारे होंठों के ऊपर धूल मिट्टी जमने के कारण उसमें मोटी परत बैठ जाती है, जिससे कि डेड स्किन होते हैं वो रिमूव करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इससे पपड़ी पड़ने लगती है। तो अगर आप इस तरह से स्क्रब करते हैं तो आपके होंठों के ऊपर जो डेड स्किन होती है, मृत कोशिकाएँ होती है, वो बहुत ही आसानी से हट जाती है। और इस तरह से स्क्रब करने के बाद आप किसी कॉटन कपड़े से अच्छे से रिमूव कर लीजिए।
अब मान लीजिए आपके पास लेमन नहीं है तो आप क्या करें, आपको लेना है यहाँ पर शहद। शहद तो सबके पास होता है। आधी छोटी चम्मच आपको शहद लेनी है। शहद हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये हमारे होठों को नरम बनाता है, मॉइस्चराइज करता है। आधी छोटी चम्मच डाल देंगे पिसी हुई चीनी। थोड़ा सा इसको हल्का मोटा ही आपको पीसना है। बस लेमन का एक से दो ड्रॉप्स आपको इसमें डाल देना है। अगर होठों में घाव है या फिर जख्म हो गया है तो आप लेमन स्किप कर सकते हैं, सिर्फ शहद और चीनी का ही लेप बना लें। तो इस तरह से अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और देख सकते हैं इसका बहुत ही अच्छा पेस्ट बन करके तैयार हो चुका है। और इसे चाहे तो फिंगर की सहायता से या फिर ब्रश की सहायता से हल्के हाथों से आपको स्क्रब करना है। अगर ये मुंह के अंदर चला भी जाता है तो इससे आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। शहद चीनी तो हम लोग खाते ही हैं, इससे कोई भी साइड इफ़ेक्ट या फिर कोई भी नुकसान नहीं होगा। और एक से दो मिनट आपको अच्छे से स्क्रब करना है, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट देता है। तो चलिए मैं आपको होठों के लिए पैक बनाने के लिए बता देती हूँ। इसके लिए आपको लेना है बेसन। जी हाँ फ्रेंड्स, बेसन हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो एक बड़ा चम्मच आपको बेसन लेना है और बेसन डेड स्किन को बहुत ही अच्छे से रिमूव करता है, हमारी स्किन को लाइटन एंड ब्राइटन करता है। इसके बाद आपको लेना है आलू। तो एक कच्चा आलू आपको लेना है, इसको अच्छे से वॉश कर लीजिए और इसको ग्रेट करके इसका जूस निकाल लीजिए। तो यहाँ पर मैंने देख देख सकते हैं जूस निकाल लिया है और आलू में भरपूर मात्रा में स्टार्च होता है और आलू में ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होता है जो स्किन को लाइटन एंड ब्राइटन करता है। अगर आपके होंठ बहुत ही काले हैं तो होंठों का कालापन बहुत ही जल्दी ये दूर करता है। तो एक से दो चम्मच हम बेसन में डाल देंगे आलू के जूस को। अगर ये बच जाता है तो आप इसे स्किन पर लगा सकते हैं। ये स्किन के दाग धब्बों को बहुत ही जल्दी दूर करता है, गायब कर देता है। तो इसे आप किसी डब्बे में स्टोर करके भी फ्रीजर में रख सकते हैं। अब हम इसके बाद इसमें डालेंगे ग्लिसरीन। तो आधी छोटी चम्मच हम इसमें ग्लिसरीन ऐड करेंगे। अभी सर्दी का मौसम है और ग्लिसरीन हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप सर्दियों के मौसम में ग्लिसरीन का यूज करते हैं तो ग्लिसरीन लिप्स को हाइड्रेट रखती है, उसे नरम बना करके रखती है, जिससे कि होठों पे पपड़ी नहीं पड़ती है, होंठ हमारे सॉफ्ट बने रहते हैं। तो आधी छोटी चम्मच ही आपको ग्लिसरीन का यूज करना है। अगर आप ग्लिसरीन और लेमन का जूस मिला करके भी होठों पे लगाते हैं तो इससे भी होठों का कालापन दूर होता है, होंठ हमारे बहुत ही गुलाबी होते हैं। तो इसमें डाल देंगे हम चुटकी भर हल्दी पाउडर और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा लेमन जूस। तो फ्रेंड्स, अगर आपके होठों में जख्म है तो आप लेमन को स्किप कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें लेमन को ज़रूर ऐड करें क्योंकि लेमन हमारे स्किन की रंगत को निखारती है, लाइटन एंड ब्राइटन करती है। तो देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल पेस्ट सा आपको बना लेना है।
और ये देखिए बिल्कुल पेस्ट सा बनकर के तैयार हो चुका है। इसे बहुत ज़्यादा पतला आपको नहीं करना है, हल्का थिक ही रखना है। आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके की होनी चाहिए। तो आपको अपने होठों पर मास्क के तौर पर यूज करना है, जैसे अपने फेस पर आप लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से अपने होठों पर आप लगा लें और इसे चार से पाँच मिनट के लिए आप इसे सूखने दें। जब ये हल्का सूख जाए तब आपको हल्का गर्म पानी लेकर के हल्के हाथों से मसाज करते हुए इसे हटाना है। आप इस रेमेडी को ज़रूर से ट्राई करें फ्रेंड्स, आपको 100% रिजल्ट मिलने वाला है। आप यकीन मानिए, आप वन वीक भी इसे ट्राई कर लेते हैं तो आपके काले होंठ बिल्कुल गुलाबी हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताएं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कर दें। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।